इन दिस कुश्यन कार्बन सॉलिड टू कार्बन गैशिस इस प्रॉसेज में सब्लीमेशन या अटोमाईजेशन में होने वाला एंथेल्पी चेंज हमें जो है वो निकालना है तो 1,2,3,4 जो ये डियक्शन से इनको अपने को ऐसे अडजेस्ट करना है कि इससे ये हमारी टार्गेट वाली रियक्शन अप्टेन हो जाए तो इसमें कार्बन सॉलिड तो हमें ऐसे ही चाहिए तो इसको तो चेंज करिए मत let it say one number or delta H minus 94.3 in the given unit फिर second में क्योंकि CO2 जो है मेरे को इधर चाहिएगा नहीं मेरा प्रोड़ेट तो कार्बन गैशेस है तो second को मेरे को reverse कर लेना चाहिए इधर ले गया CO gaseous plus तो second को मैंने minus कर लिया है position minus करने हो लग return period की position change कर दी तो ये मेरा delta H आ गया change होने से 67 point यहाँ भी sign change कर दी है अब O2 का status देखें तो O2 यहाँ 1 है और यहाँ half है ultimately reaction में तो चाहिए नहीं तो हम क्या करें इसको उधर ले जाएं और by 2 भी करें तो अपन ने क्या किया है third number को ऐसे कर लिया तो direction भी change किया है और half भी किया है तो ये मेरा कित्ता हो गया minus 117.4 by 2 ये तो पुरानी वाली reaction के 123 है और ये नई reactions के हमारे enthalpy change हो गए अब इसमें कोई problem नहीं है fourth को SETs ही रखा है carbon cashier सबन प्रड़क्स में ही चाहते है तो हम कह सकते हैं कि ये delta H4 230.6 है इनको आप add कर दीजे सबको तो ये cancel हो गया ये और ये इससे cancel हो गया ये इससे cancel हो गया और ये इससे cancel हो गया ultimately आपको star reaction मिल गई तो इसका enthalpy change जो हो जाएगा delta H star वो कैसे आजाएगा यहाँ पर obviously इन सबको sum करके जो है वो answer आजाएगा this answer करके जो हो गयाएगागागाई पर येडिए क्राएगागागागागागागागाऑ ये